स्वागत आप सबका पाकिस्तान सुपर लीग के दूसरे डबल हेडर मुकाबले के अंदर। बहुत बढ़िया मैच आपको यहाँ पे होता हुआ दिखेगा, क्योंकि यहाँ पर एक तरफ आपको नई गेंद लेके खड़े होते हुए दिखेंगे शाहीन शाह अफरीदी, स्ट्राइक पे होंगे बाबर आजम। तो ये बेस्ट वर्सेस बेस्ट है। तो मुकाबला है यहाँ पर लाहौर कलंदर्स बनाम पेशावर जालमी के बीच में, जो खेला जाएगा Gaddafi Stadium Lahore पे। मैच टाइमिंग है शाम के साढ़े सात बजे। तो इस वेन्यू के ऊपर पहली बार मैच हो रहा है इस पीएसएल के अंदर। जो पिछले मैचेस हुए थे कराची और मुल्तान के ऊपर हुए थे। तो Gaddafi Stadium Lahore की पिच किस तरह से यहाँ पे बिहेव करेगी, यहाँ पर प्लेयर्स के स्टैट्स क्या है, इसके बारे में अपन डिटेल से बात करेंगे। और यहाँ पे बड़ी खबर आ रही है, तीन बड़ी खबर है लाहौर कलंदर्स के अंदर। जो शाही होप थे वो सिर्फ तीन मैच के लिए मौजूद थे, उन्होंने अपना स्टेंट पूरा कर लिया है, वो अवेलेबल नहीं है। अब यहाँ पर सैम बिलिंग्स आज ही पाकिस्तान के अंदर पहुंचे जब मैं वीडियो बना रहा हूँ यहाँ पे। और एक और बड़ी चीज यह है कि जॉर्डन कॉक्स दो तीन दिन पहले पाकिस्तान में आ चुके थे। तो दो प्लेयर्स मौजूद हैं यहाँ पे सिलेक्शन के लिए, सैम बिलिंग्स और जॉर्डन कॉक्स। तो पूरा वीडियो देखना, ऐसी आपको मैं इंटरेस्टिंग जानकारी वीडियो के अंदर दूंगा। क्या पता भाई साहब आपकी यहाँ पे ग्रैंड लीग निकल जाए, क्योंकि अपन बेस्ट टिप्स देते हैं ग्रैंड लीग के लिए। टेलीग्राम से जुड़ जाओ, उसका फायदा क्या है, टेलीग्राम के ऊपर लाइनअप्स के बाद कोई भी फर्दर अपडेट्स आती है, यूट्यूब के ऊपर अपडेट देना मुश्किल होता है, तो कहाँ पे अपडेट दूंगा मैं, टेलीग्राम पे दूंगा। जुड़ना है कैसे है, link of the Telegram channel मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। तो अब यहाँ पे pitch report की बात कर ले जो सबसे इंपॉर्टेंट रहती है। पहली बार इस वेन्यू के ऊपर मैच हो रहा है, तो pitch report आप ध्यान से सुनना। तो इस वेन्यू के ऊपर जो लास्ट टी ट्वेंटी का मैच खेला गया था दो अक्टूबर 2022 को खेला गया था। आप कह सकते हो करीबन चार पांच महीने पहले यहाँ पे कोई मैच हुआ था। पाकिस्तान और इंग्लैंड की यहाँ पे सीरीज हुई थी, तब मुकाबला हुआ था। तो स्कोरिंग पैटर्न समझते हैं सबसे पहले। स्कोरिंग पैटर्न देखो कैसा रहा यहाँ पे। जो पिछला मैच था उसके अंदर यहाँ पे जो टीम पहले बैटिंग करने आती है दो सौ नौ बनाती है तीन विकेट गवा के। फिर जो टीम चेस करने आई 142 बनाती है आठ विकेट गवा के। उससे फिर प्रीवियस गेम की बात करते हैं तो जो टीम पहले बैटिंग कर रही है 169 बनाती है नौ विकेट गवा के। फिर जो टीम यहाँ पे चेस करने आती है, इंग्लैंड की टीम वैसे चेस कर रही थी 14.3, मतलब 33 बॉल रहते टारगेट चेस हो गया 170 का। मतलब सोचो भाई साहब यहाँ पर अगर 33 बॉल और खेल जाते तो यार ढाई सौ नहीं बन जाते वहां पे। अब उससे पिछले मैच के अंदर यहाँ पे 145 टीम ने बनाया और वो चेस नहीं हुआ, 139 पे टीम सिमट गई। उससे पिछले में 162 टीम ने बनाया आठ विकेट गवा के, और जो टीम चेस करने आती है पांच बॉल रहते टारगेट चेस हो जाता है। उससे पिछले मैच में 180 बना और टारगेट यहाँ पे चेस नहीं हुआ, 138 पे टीम सिमट गई। तो उसका मतलब क्या है, जो टीम यहाँ पे 180 के ऊपर चली जाती है या 180 के आसपास रहती है थोड़ा सा, तो वहाँ पे चेस करना डिफिकल्ट हो जाता है। और जो टीम 160 बनाती है उसको चेस करना थोड़ा सा इजी रहता है। पर ये वेन्यू ऐसा है कि यहाँ पर जरूरी नहीं है कि चेस हो, क्योंकि आप देखोगे जो पिछले 23 मैचेस यहाँ पे हुए हैं ना, 23 गेम्स, उसमें 16 मैचेस जो टीम पहले बैटिंग करी है वो जीती है, और सिर्फ 7 मैचेस जो टीम चेस करी है वो जीती है। तो यहाँ पे थोड़ा सा उल्टा ट्रेंड चलता है as compare to Karachi stadium, Multan stadium. यहाँ पे टीम्स पहले बैटिंग करना पसंद करती है, क्योंकि स्टैट्स आप खुद देख सकते हो।
तेईस मैचेस के अंदर जो टीम पहले बैटिंग करी है सोलह बार जीती है। लाहौर कलंदर्स को होम ग्राउंड आप नाम से समझ सकते हो, वेन्यू का नाम क्या है, Gaddafi Stadium Lahore. Lahore के ऊपर यह मैदान है। लाहौर कलंदर्स इस मैच में आपको खेलती हुई दिखेगी, लोकल टीम है यहाँ की। इस वेन्यू के ऊपर प्रति ओवर 8.5 के आसपास रन बनते हैं और इस वेन्यू के ऊपर लाहौर कलंदर्स ने 16 मैच खेला है, 10 जीता है, चार है। पेशावर ज़ालमी का तो और बढ़िया रिकॉर्ड है, 10 मैच खेल के सात जीता है, तीन हारा है। अब चलते हैं यहाँ पे विकेट कॉलम की तरफ, बहुत इंपॉर्टेंट होता है। लास्ट 29 मैच के अंदर पेसर्स ने, जो तेज गेंदबाज होते हैं, उन्होंने यहाँ पे 234 विकेट निकाले हुए हैं। पहली पारी में 110 है, दूसरी पारी के अंदर 124 है। राइट आर्म पेसर्स एक सौ छप्पन विकेट है, लेफ्ट आर्म पेसर्स का 78 विकेट्स है यहाँ पे। अब बात करते हैं कि किस टाइप के स्पिनर्स विकेट निकालते हैं और स्पिनर्स क्या करते हैं यहाँ पे, क्योंकि बस पेसर की तो अपन ने बात कर ली पूरी। तो आपको देखो दूसरी बारी के अंदर पेसर्स के एक सौ चौबीस विकेट है, पहली बारी में 110 है। अब स्पिनर्स की तरफ चलते हैं, थोड़ा साइड होऊंगा मैं आपको अच्छे से दिखेगा। तो आप देखो यहाँ पे स्पिनर्स ने क्या किया है, 120 विकेट निकाला है टोटल 29 मैचों के अंदर। पहली पारी में 59 है, दूसरी पारी के अंदर आप देखो 61 विकेट्स है। तो दोनों पारी के अंदर स्पिनर्स का काम किया है यहाँ पे ठीक ठाक। ऑफ स्पिनर्स का 25 है, लेग स्पिनर्स का 45 है, लेफ्ट आर्म चरमैन का 4 और लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का 46 विकेट है। आप चाहे तो उनको टोटल करके देख लेना, आपका आंसर आएगा 120। 25 और 45 होता है 70, 70 और 46 और 4 50, 70 और 50 हो गया 120 विकेट। अब चलते हैं यहाँ पे जो लास्ट मैच था पाकिस्तान और इंग्लैंड का, 2 अक्टूबर को सातवां टी ट्वेंटी मैच था, वो आ, सात मैच की सीरीज थी। स्टार्टिंग मैचेस कराची पे हुए थे, फिर हुए थे गद्दाफी पे। तो उस मैच में 8 विकेट पेसर के नाम था और एक विकेट वहां पे स्पिनर्स ने निकाला था। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जो पिच रहती है Gaddafi Stadium Lahore के यहाँ पे लिखा भी हुआ है फिफ्थ टी ट्वेंटी I Lahore. तो आप लाहौर की पिच देख सकते हो, ऐसी दिखती है जब फ्रेश डेक फ्रेश पिच थी तब ऐसी दिख रही थी। तो बढ़िया पिच रहती है, यहाँ पे रन बनते हैं और थोड़े से पिच के ऊपर आपको देखने को मिलेगा ड्राइनेस होती है। और ये स्टेडियम का पूरा व्यू देख लो आप, ऐसा स्टेडियम है, यहाँ पे प्रैक्टिस करते हैं प्लेयर जाके, और ये स्टेडियम है पूरा। चलते हैं फिर किसकी तरफ, पूरा और व्यू देखो आप, स्टेडियम का मजा आएगा आपको देखने में। इंपॉर्टेंट चीज जो टीम न्यूज आपको बताई थी मैंने, सैम बिलिंग जॉर्डन कॉक्स इस मैच में मौजूद है, लियम डॉसन तो रूल्ड आउट हो चुके हैं, शाही होप ने अपना 3 मैच का स्टिंट पूरा कर लिया। अब चलते हैं यहाँ पे दोनों टीम्स ने आपस में 15 मैच खेला है, पेशावर ज़ालमी 9 जीती है, कलंदर 6 जीती है। लाइनअप्स की बात करें, जमान ओपन करेंगे, मिर्जा ताहिर बैक के साथ इमर्जिंग प्लेयर है, कामरान गुलाम वन डाउन देखेंगे, सैम बिलिंग्स टू डाउन है। अब ये टीम थोड़ी बैलेंस लग रही है, कामरान गुलाम वन डाउन खेलना पसंद करते हैं और सैम बिलिंग्स टू डाउन खेलना ही पसंद करते हैं रेगुलर। तो अभी इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा अच्छा सा हो गया है। सिकंदर राजा, हुसैन तलत, डेविड वीसा, खान साहब, शाहीन शाह अफरीदी, हरीस रऊफ, जमान खान आपको यहाँ पे खेलते हुए दिखेंगे। ये बेंच प्लेयर्स है, अब्दुल्ला शफीक, सैम डेडसवेल, अहमद दनियाल, दिलबर हुसैन, जॉर्डन कॉक्स भी बेंच पे बैठनी चाहिए, सैम बिलिंग्स आएंगे ग्यारह में। बाबर आजम यहाँ पे ओपन करेंगे मोहम्मद हैरिस के साथ, दोनों बहुत बढ़िया प्लेयर्स है। सैम अयूब वन डाउन आएंगे, इमर्जिंग प्लेयर है। टॉम केलर कैडमोर, रोवन पॉल तगड़े खिलाड़ी हैं, वैसा बच्चे फॉर्म में भी चल रहे हैं। दर्शन शनाका निशम अच्छे फॉर्म में है। Sufiyan Muqeem left arm chinaman spinner है। वहाब रियाज है, उस्मान कादिर, अरशद इकबाल आपको यहाँ पे खेलते हुए दिखेंगे। अब चलते हैं किसकी तरफ, जो इंपॉर्टेंट अपना सेगमेंट होता है। ये आप देख सकते हो कि जो टीम है लाहौर की और पेशावर ज़ालमी की लगभग बराबर जैसी टीम है। पावर प्ले के अंदर अच्छा खेलती है, बस लाहौर कलंदर्स पावर प्ले में ज़्यादा विकेट गंवाती है, ज़ालमी इतने विकेट नहीं गंवाती। अब इस सीजन की बात करते हैं, ये पिछले दो सीजन्स की ये डेटा जो अभी आपको दिख रही है स्क्रीन पे। अब मैं इस सीजन की बात करूंगा 2023 की। तो आप देखो एक से लेकर छह ओवर तक के बीच में किस टीम ने सबसे अच्छा खेला और किस टीम ने ज़्यादा विकेट गंवाए। तो आप खुद देखो यहाँ पे पेशावर ज़ालमी ने चार मैचेस खेले हैं अभी तक और चार में से पावर प्ले के अंदर छह विकेट गंवा चुके हैं, 230 रन ठोक चुके हैं। भाई अच्छे खासे रन ठोके उन्होंने, सेकंड हाईएस्ट टीम में कराची किंग्स के बाद पावर प्ले में धुलाई करने वाली। अब चलते हैं यहाँ पे डेथ ओवर में कौन कितना ठोकता है और कौन कितनी बार आउट हुआ है। तो लाहौर कलंदर्स देखिए आप यहाँ पे तीन मैचेस के अंदर ज़्यादा मतलब धुलाई करी नहीं है, दस के आसपास इनका एवरेज है और 10 विकेट से लोगों ने गंवाए हैं तीन मैचेस के अंदर। तो कलंदर थोड़ा सा डेथ ओवर में स्ट्रगल कर रही है, बस सिकंदर राजा टीम को लेके चल रहे हैं। जालमी की बात करें तो इस टीम ने भी कुछ ज़्यादा खास नहीं किया, ग्यारह की औसत है, स्ट्राइक रेट एक सौ छह का है भाई डेथ ओवर में। डेथ में जहाँ पे दर्शन शनाका को स्टेप अप करना चाहिए, बाबर आजम को भी लास्ट मैच में किसी का सहयोग नहीं मिला, तो चार मैचेस में दस विकेट गंवा चुके हैं पेशावर ज़ालमी डेथ ओवर के अंदर। तो थोड़ा सा डेथ में काम करने की जरूरत है दोनों टीम्स को, डेथ वाले बॉलर्स इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। फिर मिडल फेस में देखो कौन सी टीम कितने विकेट गंवा रही है। लाहौर कलंदर्स मिडल फेस अच्छा खेलती है, तीन मैचेस में आठ विकेट गंवाई है, दो सौ आठ रन है, स्ट्राइक रेट वन ट्वेंटी एट का है। वहीं फिर पेशावर ज़ालमी की बात करते हैं, वन थर्टी नाइन का स्ट्राइक रेट है, बहुत बढ़िया है। और आप देखते हो तीन सौ रन है भाई साहब, ओवर सात से लेकर पंद्रह के बीच में। अब चलते हैं यहाँ पे किसकी तरफ, जो सबसे इंपॉर्टेंट स्टैट्स होते हैं प्लेयर के, उसके बारे में बात करेंगे। फखर जमान तेरह मैच के अंदर टू फिफ्टी नाइन रन है, हेड टू हेड के अंदर अगेंस्ट पेशावर ज़ालमी बीस की औसत है। बैट फर्स्ट करते हुए सात मैच के अंदर एक सौ तिरपन रन है, बाईस की औसत है। चेस करते हुए छह मैच में एक सौ छह रन, अठारह की औसत है। वहीं इस वेन्यू के ऊपर बाईस की औसत है, पच्चीस मैच में पांच सौ छप्पन रन है और एट टाइम्स इस वेन्यू पर थर्टी प्लस स्कोर्स है। फॉर्म बहुत बड़ा मतलब इनका कंसर्न नहीं है, बहुत डिसेंट फॉर्म है, अच्छे फॉर्म में चल रहा है, अच्छा टच में चल रहा है इस बार। Mirza Tahir Baig head to head नहीं खेला, वेन्यू के ऊपर नहीं खेला और फॉर्म की बात रही तो इकतीस है, पैंतालीस है, बत्तीस है, तीन है, साठ है, तो बढ़िया प्लेयर लगा मेरे को ये। इवन मैंने उनको लास्ट मैच में प्रीफर भी किया था। तो इसके पास टेक्निकल कोई दिक्कत नहीं है, टेक्निकल साउंड बेटर है, अच्छा खेल लेता है, तो ये ग्रैंड लीग पिक बन जाता है। कामरान गुलाम स्मॉल लीग भी लेके जा सकते हो। कामरान गुलाम इनकी अब और इंपॉर्टेंस हो जाएगी, वन डाउन खेलते हैं तो ये और घातक हो जाते हैं। दो मैचेस में पचपन रन है हेड टू हेड के अंदर, तीस रन बैट फर्स्ट और पच्चीस रन इनका चेस के ऊपर है। वेन्यू की बात करें तो बारह मैच में चार सौ अट्ठाईस रन, फोर्टी थ्री की औसत है, और अच्छे खासे इसने इस वेन्यू पे स्कोर किया हुआ है, वेन्यू उनको पसंद है। शतक भी बनाया उन्होंने एक बार, 110 नबात, 42, 0, 30, 15। ये ऐसे भी पाकिस्तान के टीम के अंदर खेलते हैं, टेस्ट के अंदर 11 में नहीं आते, स्क्वाड में हमेशा रहते हैं। चेस के ऊपर 46, 35, 37, 55, नब्बे, 13, 25, 20। फॉर्म भी इनका बड़ा डिसेंट है, तो देखते हैं कैसा परफॉर्मेंस देते हैं। Part time left arm orthodox spin डाल लेते हैं। सैम बिलिंग्स अभी हाल ही के अंदर बांग्लादेश प्रीमियर लीग खेल के आ रहे हैं, एक रन इकतीस रन बनाया। फिर उससे पहले इंटरनेशनल लीग टी ट्वेंटी खेली, बाईस, चौवन, सत्ताईस, सात, पच्चीस, एक, तीन, नब्बे, पैंतीस है। वेन्यू के ऊपर नहीं खेला। हेड टू हेड के अंदर तीन मैच के अंदर आ, इनका कुछ 44 के समथिंग रन है। इनिंग्स वाइज मैंने नहीं निकाला इनका, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ, पर तीन मैच में 44 रन है हेड टू हेड के अंदर। सिकंदर राजा का एक मैच में 14 रन है, हेड टू हेड में एक विकेट है। जब ये कराची किंग्स के लिए खेला करते थे तब इन्होंने जालमी के खिलाफ खेला था। वेन्यू के ऊपर दो मैच के अंदर 17 रन है और एक विकेट है। वो कैसे आया था? बॉल सेकंड करते हुए आया था, बल्ले से 17 रन थे। फॉर्म इनका बहुत अच्छा है, पिछले मैच में बत्तीस रन बनाया, एक ओवर डाला उसमें विकेट ले गया। उससे पहले अठारह रन एक विकेट था, तो ये इन फॉर्म प्लेयर है। हुसैन तलत का सात मैच में 79 रन है, हेड में कोई खास स्टैट्स नहीं लग रहे। वेन्यू पर अठारह मैच में तीन सौ अड़तीस रन है और इस वेन्यू पर अठारह मैच खेल के सिर्फ तीन टाइम्स थर्टी प्लस स्कोर है इनका। चार विकेटें भी है वैसे उनकी। डेविड विसा पिछले मैच में भाई साहब तीन विकेट निकाल के गए, कमाल का स्पेल था, चार ओवर चौबीस रन दिए थे भाई ने। तो सात मैचेस में दस विकेट, एट के अंदर सिक्सटी नाइन रन है। बॉल फर्स्ट पांच मैच में सात विकेट है, बॉल सेकंड दो मैच में तीन विकेट है। वेन्यू की बात करें तो चौदह मैच में ग्यारह विकेट, डेढ़ सौ रन है। बॉल फर्स्ट सात मैच में छह, बॉल सेकंड छह मैच में पांच विकेट है, चार बार विकेट लेस गया है। फॉर्म इनका अच्छा है, राजा के साथ ओवर शेयर करते हैं ये। करामाती खान साहब इस वेन्यू पे अच्छे स्टैट्स हैं, हेड टू हेड स्टैट्स भी बड़े अच्छे हैं, कैप्टनसी के प्रबल दावेदार हो सकते हैं। तीन मैच के अंदर छह विकेट्स हैं, हेड टू हेड के अंदर बॉल फर्स्ट एक मैच में जीरो, पर बॉल सेकंड के अंदर दो मैच में छह विकेट है। वेन्यू के ऊपर जैसा आपसे कहा चार मैच में नौ विकेट, बॉल फर्स्ट दो मैच में पांच, बॉल सेकंड दो मैच में चार विकेट है। बड़े अच्छे स्टैट्स इनके यहाँ पर। फॉर्म थोड़ा इनका कंसर्न रहा है, बीच के अंदर कई बार ऐसे मैचेस हैं जिसमें जीरो जीरो विकेट निकाले उन्होंने और कई बार दो तीन विकेट निकाल जाते हैं। शाहीन शाह अफरीदी का दस मैच में सोलह विकेट हैं, बॉल फर्स्ट में आप कैप्टन बना सकते हैं इनको, क्यों? पांच मैच में दस विकेट है हेड टू हेड के अंदर, बॉल सेकंड में पांच मैच में छह विकेट है। वेन्यू पर इक्कीस मैच में इकतीस विकेट्स है। तो देखते हैं इस मैच में कैसा परफॉर्मेंस देते हैं शाहीन शाह अफरीदी अगेंस्ट बाबर आजम। अब देखें ये शाहीन शाह अफरीदी इतने रेटेड बॉलर क्यों है, इनकी इतनी चर्चा क्यों होती है, ये आप खुद देखो। ये डेथ ओवर के मास्टर है, जहां पर और बॉलर्स प्रति ओवर नौ के आसपास रन खाते हैं, शाहीन शाह अफरीदी डेथ ओवर के अंदर साढ़े पांच के आसपास रन खाते हैं सिर्फ। मतलब बहुत बड़ा अंतर है पहले स्थान और दूसरे स्थान पे। दूसरे स्थान पे मोहम्मद वसीम आते हैं जिनकी 8.8 के आसपास इकोनॉमी रहती है। तो ये चिंता वाली चीज है। हैरिस रऊफ का तो बिल्कुल खराब टूर्नामेंट जा रहा है, तो आप खुद देखो डेथ ओवर के अंदर ग्यारह के आसपास प्रति ओवर रन दे रहे हैं यहाँ पे, तो थोड़ा सा काम करने की जरूरत है उनको।
हैरिस रऊफ का सात मैच में पांच विकेट है हेड टू हेड के अंदर। बॉल फर्स्ट तीन मैच में तीन, बॉल सेकंड चार मैच में दो विकेट है, तीन बार विकेट लेस गए हैं। वेन्यू पर उन्नीस मैच में उन्नीस विकेट है, अच्छा बॉलर है। बॉल सेकंड में बहुत अच्छे स्टैट्स हैं, बॉल फर्स्ट में कहानी खत्म सी लगती है। इस वेन्यू के ऊपर नौ मैच में चार विकेट है, पर आप अपनी स्मॉल लीग टीम से ड्रॉप भी नहीं कर सकते यार बॉल फर्स्ट में, ऐसे प्लेयर है ये। डेथ में जाते हैं फिर वहाँ पे बॉल सेकंड में ज़्यादा बेटर स्टैट्स लगे मेरे को। जमन खान ग्यारह मैच में अठारह विकेट हैं यहाँ पे, बहुत अच्छे स्टैट्स हैं, इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। हेड टू हेड के अंदर दो मैच में तीन विकेट्स हैं, बॉल सेकंड में तीन विकेट निकाला था। वेन्यू के ऊपर भी बहुत अच्छे स्टैट्स है, पांच मैच में दस विकेट है बॉल सेकंड। तो बॉल सेकंड में आप ट्राई कर सकते हो, अच्छा प्लेयर है और प्लेयर टू वॉच आउट मेरे लिए रहने वाला है। जॉर्डन कॉक्स के स्टैट्स मैंने दे दिए, टी ट्वेंटी में अभी तक हेड टू हेड नहीं खेला, पर बैट फर्स्ट में अच्छा खेलता है प्लेयर। अब्दुल्ला को बेंच पे बिठा के रखा है, इतना बढ़िया प्लेयर है ये। स्टार्टिंग ओवर शहनशाह, हैरिस रऊफ, जमन खान, वीसा डेथ के अंदर हैरिस रऊफ, जमन खान एंड शाहीन शाह अफरीदी, ये तो आपको बता ही दिया मैंने। अब देखें किसकी तरफ चलते हैं, शाहीन शाह अफरीदी की तरफ चलते हैं। यहाँ पे पीएसएल में सबसे ज़्यादा डेथ में कुटाई होती है, याद रखना। शाहीन शाह अफरीदी का पिछले मैच में पहला, तीसरा, सत्रह, उन्नीसवां ओवर था। हैरिस रऊफ का पांचवा, ग्यारहवा, अठारहवा था। जमन खान का दूसरा, चौथा, छठवां। खान साहब का था भाई साहब आठवां, दसवां, बारहवां, सोलहवां। सिकंदर राजा का चौदहवां, वीसा का सातवां, नौवां, तेरहवां और पंद्रहवां। मिडल फेस में बॉलिंग कर रहे हैं। तलत सोचो आप, ये सोचने वाली बात है। पिछले मैच के अंदर हैरिस रऊफ का एक और बचा हुआ था, बीस ओवर इनको करना चाहिए था आइडियली, पर ओवर दिया किसको, तलत को। इसका मतलब है जो अपने हैरिस रऊफ है उस पर टीम ट्रस्ट नहीं कर रही है डेथ ओवर के अंदर। वैसे तो डालेगा, ऐसी बात नहीं है, पर थोड़ा सा उसका जो बोलते हैं ना बॉडी लैंग्वेज डाउन चल रहा है। बाबर भाई की बात करें तो तेरह मैच में साढ़े चार सौ के आसपास रन है, गजब का प्लेयर है भाई साहब, फोर्टी टू की औसत है। बैट फर्स्ट के अंदर सात मैच में टू थर्टी एट रन है, चेस के ऊपर छह मैच में दो सौ पच्चीस रन है। बहुत बढ़िया खेलता है बाबर, टेक्निकल साउंड प्लेयर है। वेन्यू के ऊपर पच्चीस मैच में आठ सौ रन है, थर्टीन टाइम्स इस वेन्यू के ऊपर थर्टी प्लस स्कोर्स आठ बार पहली पारी में आया है। पिछले मैच में पिचहत्तर नबाद की पारी थी इसकी, याद करो आप, एक तरफा खेला था बेचारा यही इस्लामाबाद के खिलाफ। हैरिस की बात करें तो एक मैच में छह रन है मोहम्मद हैरिस का। वेन्यू के ऊपर बारह मैच में दो सौ नौ रन है, अटैकिंग प्लेयर है। बीस बॉल में पिछले मैच में चालीस बनाया था, तो ऐसा ही काम करते हैं, कीपिंग से भी कुछ पॉइंट देते हैं। सम अयूब का एक मैच में तीन रन है हेड टू हेड के अंदर। एवरेज बात करें वेन्यू के ऊपर तो बारह मैच में दो सौ नौ रन, इक्कीस की औसत है। फॉर्म ठीक ठाक है, इसको ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर सकते हो, स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की हो जाता है। रीजन क्या है, ये बहुत अच्छा खेलता है, पर यही है कि टेक्निकल साउंड तो सारे बैटर होते हैं, बड़े लेवल के ऊपर खेल रहे हैं यार, पीएसएल खेल रहे हैं, बड़ा टूर्नामेंट होता है देश का, तो वहाँ पे कोई प्लेयर खेल रहा है टीम के अंदर, उसमें कुछ तो दम रहेगा है ना। हर प्लेयर जो ग्यारह खेलते हैं उनमें पोटेंशियल होता है, वो सब रन बना के आता है। वो ग्यारह में से कौन से प्लेयर चल सकते हैं उसके बारे में बात करते हैं वीडियो में सिर्फ। तो Saim Ayub grand league pick बनता है, स्मॉल लीग में थोड़ा रिस्की है, इस प्लेयर में दम है, अच्छा खेलता है ये। टीकेसी की बात करें तो टॉम केलर कैडमोर एक मैच में दो रन से हेड टू हेड के अंदर बैट फर्स्ट करते हुए आया था। वेन्यू के ऊपर एक मैच में पांच रन चेस करते हुए आया था। फॉर्म देखो, एक रन, नौ रन, तीन रन, तो सिंगल डिजिट स्कोर्स है। बस पिछले मैच के अंदर इस भाई साहब ने 92 किया था, जो पीएसएल का इनका पहला मैच था।
रोवन पॉल के हेड टू हेड के अंदर जीरो रन है चेस करते हुए। दर्शन सना का स्वर्ण पे खेल चुके हैं जब यहाँ पे 2019 के अंदर श्रीलंका की सीरीज हुई थी, तो चार मैच में 102 रन है, ठीक ठाक स्कोर्स किया हुआ है यहाँ पे। ग्रैंड लीग में ट्राई जरूर करना है इनको। नीचे हम तो यार मस्त पिक यार, बहुत अच्छे फॉर्म में चल रहा है बंदा ये। बस सुफियान मुखीम इतने इंपॉर्टेंट नहीं है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स नहीं है, लेफ्ट आर्म चाइनामैन है, इसको करेक्ट कर लेना। अगली बार इसको पक्का मैं करेक्ट करवा लूंगा यार, दो तीन बार मैं हर वीडियो में बताता भी हूँ आपको ये लेफ्ट आर्म चाइनामैन है, चाइनामैन है, चाइनामैन है, पर मैं कुछ चेंज नहीं करता यहाँ पे। वहाब रियाज की बात करें तो पंद्रह मैच में सत्रह विकेट हैं, अच्छे स्टैट्स है। अभी तक इनका पीएसएल इतना अच्छा गया नहीं है। तीन बैक टू बैक मैच में विकेटलेस गया, तीन बैक टू बैक, यार कौन करता है ऐसा। पहले मैच में दो विकेट निकाला, तो टीकेसी का भाई है जो पहले मैच में चला था, फिर तीन मैच गया डायरेक्ट फ्लॉप। एक मैच में अपना कैप्टन भी था, याद करो आप। वेन्यू के ऊपर 43 मैच में 49 विकेट्स है, इनिंग्स वाइज मैंने लिखा हुआ आपके सामने, चौदह बार विकेटर्स भी गया है और देखते हैं क्या करता है। कादिर साहब तीन मैच में तीन विकेट है, बॉल फर्स्ट दो मैच में दो, बॉल सेकंड एक मैच में एक विकेट है। वेन्यू पर ग्यारह मैच में तेरह विकेट है, बॉल फर्स्ट बॉल सेकंड दोनों में अच्छा किया है भाई ने। वैसे अरशद इकबाल ये बहुत इंपॉर्टेंट बॉलर रहेगा, चार मैच में छह विकेट हैं, टूटे के अंदर वेन्यू के ऊपर सात मैच के अंदर नौ विकेट्स हैं। चलते हैं फिर यहाँ पे किसकी तरफ, किसका नोटिफिकेशन आ गया, नॉटन का। भाई मेरे को लेना ही नहीं सब्सक्रिप्शन, आप बस भेजते रहो नोटिफिकेशन। चलो सलमान इरशाद, ये आप देख सकते हो यहाँ पर इस वेन्यू पे बहुत अच्छा डाला था इसने बॉल सेकंड, सात मैच में सत्रह विकेट निकाले थे यहाँ पे वेन्यू के ऊपर। तो ये खेले तो डेथ और स्पेशलिस्ट की लिस्ट में आता है हमेशा है। मुजीब को टीम खिलाएगी नहीं क्योंकि पहले इतने बढ़िया प्लेयर्स हैं। वहाब रियाज, अरशद इकबाल, जिम्मी नीशम स्टार्टिंग में डालते हैं। डेथ के अंदर वहाब, अरशद इकबाल, नीशम, दर्शन शनाका भी आ सकते हैं। पिछले मैच में किसने कौन सा डाला था? वहाब रियाज का दूसरा, छठवां, तेरहवां था, अरशद इकबाल का तीसरा दस, पहला, तीसरा, दसवां, पंद्रहवां था। वहीं फिर यहाँ पे नीशम का चौथा, ग्यारहवां, कादिर का पांचवा, सातवां, नौवां, बारहवां। और उस्मान कादिर ने पिछले मैच में हाफ सेंचुरी करी थी, पचास रन दे दिए थे चार ओवर के अंदर एक विकेट निकाल के। फिर मुकमी का सुफियान मुकमी आठवां और चौदहवां ओवर था। चलते हैं यहाँ पे मैचअप की तरफ, तो बाबर आजम का मैचअप बनता है यहाँ पे राशिद खान के सामने। भाई साहब छह बार आउट किया राशिद खान को, एशिया कप के अंदर भी राशिद खान को फंसाया था बाबर आजम ने, मेरे को अभी भी याद है। आ, स्लिप स्लिप पे नहीं यार, फ्लाइंग स्लिप जो रहती है फोर्टी फाइव के ऊपर, ये समझो अपना स्टेडियम है, ये पिच है, स्टेडियम नहीं सर्कल है समझो, यहाँ पे बॉल यहाँ पे कैच आउट हुए थे, आ, याद हो तो आपको। सेमी फाइनल मैच था शायद यार, फाइनल या तो एशिया कप का कोई मैच था उसमें आउट किया था। तो 68 बॉल में 82 रन देके छह बार आउट किया बाबर आजम को। राशिद खान ने बहुत परेशान करते हैं। हैरिस वर्सेस हैरिस रॉफ, मतलब हैरिस वर्सेस हैरिस है, चार बॉल पांच रन एक बार आउट किया है। सैम आयु वर्सेस अफरीदी, भाई बैटल तो नहीं है, अफरीदी भाई स्विंग कराते हैं गेंद को। रावण और टीकेसी का कोई मैचअप मिला नहीं, लिस्ट ही नहीं थी इनकी कोई, मतलब सामने आउट होने वाली। रोवमैन पॉवेल वर्सेस राशिद खान, पैंसठ गेंद छत्तीस रन, तीन बार आउट किया, दो बार पहली पारी में। आप याद करो जो स्पेल था एक बार रोवन पॉवेल ने बहुत समझदारी वाली पारी खेली थी सीपीएल के अंदर। I think Tahir bowling कर रहे थे तो खान साहब थे, दोनों में से कोई एक था, नाम मेरे को अभी याद नहीं आ रहा। तो रोवन पॉवेल बैटिंग कर रहे थे, स्ट्राइक पे थे, और जो स्पिनर थे ना उसके इसने तीन ओवर पूरे डॉट निकाल दिए, टोक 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 टोक। फिर आखिरी में आता है रोमेरो शेफर्ड, हाँ इमरान ताहिरी थे शायद वो, और उनको इतना धोया डेथ ओवर के अंदर भाई साहब, दो ओवर के अंदर चालीस मार दिया था उनको, मैच खत्म वहीं पे। रोहन पॉल वहाँ पे विनर थे, प्लेयर ऑफ the match बने थे। तो ये अच्छा खेलने लग गया स्पिन को आजकल, डिफेंसिव खेलता है, पर देखते हैं वैसे खान साहब के सामने तीन बार आउट हो चुके हैं। नीशम वर्सेस खान साहब मैचअप ही नहीं है, चौदह रन से बारह बॉलों के अंदर आउट नहीं हुए। हैरिस रॉफ और डेविड ईसा ने एक एक बार आउट किया हुआ है, ये तो बेंच पे रहेंगे। खान साहब वर्सेस दर्शन शना का चौबीस बॉल उन्नीस रन एक बार आउट किया हुआ है। अब अपन मैचअप्स देखते हैं तो आप ये शीट देख सकते हो जहाँ पर रेड जोन है वो दिक्कत होती है, जैसे बाबर आजम ऑफ स्पिन के सामने डिफेंसिवली खेलते हैं, एक सौ चौदह का स्ट्राइक रेट है, तो आप ये क्लियरली देख सकते हो, इसको मैं बार बार नहीं कहूंगा। फखर जमान वर्सेस वहाब रियाज, बत्तीस बॉल चौंतीस रन, तीन बार आउट किया, दो बार दूसरी पारी में। और कामरान गुलाम वर्सेस अरशद इकबाल, पांच बॉल तीन रन ने एक बार आउट किया है। Sam Billings versus Wahab Riaz, चार बार आउट किया है, इक्कीस बॉल में इकतीस रन देके तीन बार दूसरी बारी में आउट कर रखा है इनको। Sikandar Raza, Raza my boy versus Wahab Riaz, 58 ball 64 run, तीन बार आउट किया, दो बार पहली बारी में। पंजाब किंग्स के लिए इस बार सिकंदर राजा खेलेगा, तगड़ा प्लेयर है वैसे ये। वहाब रियाज वर्सेस वीसा, उन्नीस बॉल बाईस रन, दो बार आउट किया हुआ है। ये मैचअप शूट आप देख सकते हो। Jordan Cox left arm pacers के सामने कहानी खत्म सी हो जाती है उनकी। अब टीम वाइज देखते हैं तो क्या दोनों टीम में कुछ थ्रेट लग रहा है? मेरे को तो यार ऐसा कुछ थ्रेट लग नहीं रहा है यहाँ पे। देखते हैं ध्यान से, लेग स्पिन के सामने कौन सी टीम फंसी है। लेग स्पिन के सामने क्यूटा कराची फंसी है और जाल में तो अच्छा खेली है, लाहौर भी ठीक खेली है वैसे। अब चलते हैं, आप रजिस्टर कर सकते हो विजन इलेवन के ऊपर। क्या फायदा है यहाँ पर आपको वैरायटी ऑफ फैंटेसी देखने को मिलती है, ट्राई कर लो एक बार, आपका फायदा है। यहाँ पर क्या फायदा है, डेली पचास हजार रुपये के गिव अवे है, ठीक है। सेकंड इनिंग्स फैंटेसी है जिसमें आपको सिर्फ लॉजिक लगाना पड़ता है पहले पारी देख के, फिर इसमें आपको batting fantasy, bowling fantasy, reverse fantasy सब देखने को मिलता है। पाँच सौ रुपये साइन अप बोनस है, तो साइन अप कर लेना, एंट्री फीस कंपेयर करके देख लेना, एक बार आपको फायदा हो सकता है। तो मैंने कैप्टन बाबर निशम, लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है और refer code Stats Guru. Sikandar Raza बड़ी लीग के कैप्टन होंगे, राशिद खान होंगे बड़ी लीग के कैप्टन, फखर जमान और सैम बिलिंग्स पर नजर रखना, दोनों में से एक बड़ी पारी खेलने को देखेगा। कॉमन तो बाबर और निशम ही रहेंगे। अपना मिशन है भाई, मिशन 2023 अब की बार पार, क्यों वन मिलियन क्रॉस करना है भाई, आपका सहयोग रहा तो जरूर पूरा हो सकता है, सपने देखो तभी पूरे होते हैं, मैं ये मानता हूँ। और अपना ऐप है तो यार वो भी एड फ्री है, वेबसाइट वो भी एड फ्री है, मैंने उसको भी कभी ऐड डलाया नहीं है, क्यों, आपकी सुविधा के लिए पूरी चीज़ें हैं। तो जाके आप वहाँ पे स्टैट्स चेक कर सकते हो, रिवाइज कर सकते हो, जो वीडियो में स्टैट दिए सब आपको वहाँ पे मिल जाते हैं। टीम्स की बात कर लें तो यहाँ पे कैप्टन बाबर और वाइस कैप्टन निशम है, फखर जमान टीम के अंदर मोहम्मद हैरिस, वीसा राजा। यहाँ पे मैंने पांच बॉलर्स लिए हुए हैं। सिचुएशन के ऊपर डिपेंड करता है, अगर यहाँ पे पहले Peshawar Zalmi बॉलिंग नहीं करती है तो यहाँ पे मैं वहाब या तो अरशद इकबाल में से किसी एक को हटा सके, किसी और एक्स्ट्रा बैटर को ले सकता हूँ फ्रॉम Peshawar Zalmi या कराची किंग्स। देखते हैं। खान साहब इंपॉर्टेंट लगे, अफरीदी इंपॉर्टेंट, हरीस रऊफ का फॉर्म कंसर्न रहा अभी तक, बिल्कुल अच्छा परफॉर्मेंस नहीं दिया। वहीं चलते हैं किसकी तरफ, जो इंपॉर्टेंट सेगमेंट अपना ग्रैंड लीग के अंदर करना क्या है, जो आप वीडियो देखते हो स्पेशली ग्रैंड लीग्स के लिए। तो अब देखें यहाँ पे जीएल के अंदर, ग्रैंड लीग मतलब जीएल जो द दो या तीन हज़ार के ऊपर के जो स्पॉट होते हैं उसको ग्रैंड लीग बोलते हैं। कई लोग जानते नहीं है, कमेंट करते हैं भाई जीएल क्या होता है, मैंने बस बता दिया। तो अब देखें यहाँ पर हैरिस एक बहुत अच्छे पिक है और रन बनाते हैं, बस सामने शाहीन अफरीदी का थ्रेट रहेगा जो नई गेंद से विकेट निकाल रहे हैं हाल ही के अंदर। पर वही बात है, हैरिस में भी टैलेंट है, अच्छा प्लेयर है। सैम बिलिंग्स को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो ओवर मोहम्मद हैरिस। क्यों? क्योंकि यार बाई चांस पावर प्ले के अंदर विकेट चला जाता है, ठीक है। वैसे दोनों अलग अलग टीम में खेलते हैं, पर मैं आपको सिचुएशन समझ समझा रहा हूँ। जो लाहौर है उसके भी पावर प्ले कोई ज़्यादा अच्छे स्टैट्स नहीं है, उसमें जमान आता है, वो चल गए तो भाई राम भरोसे पूरी टीम, जमान के ऊपर पूरी टीम टिकी हुई रहती है लाहौर की, वो चल गए तो सही है, वरना फिर वन डाउन कामरान गुलाम आते हैं, फिर टू डाउन सीधा सैम बिलिंग्स आ जाएंगे। तो सैम बिलिंग्स भी एक बहुत अच्छे पिक है अगर आप मोहम्मद हैरिस से सोच रहे हो कि पावर प्ले के अंदर इनको शाहीन अफरीदी आउट कर सकते हैं। अलग अलग टीम है, याद रखना, ये मत समझना कि दोनों एक टीम में खेल रहे हैं। मैंने आपको इस तरह से बताया, आपको लग रहा है दोनों सेम टीम में खेल रहे हैं करके। फिर यहाँ पे चलते हैं बाबर इंपॉर्टेंट, जमान भी एक अच्छे पिक है। जमान की औसत थोड़ी कम रही है इस टीम के खिलाफ में, वेन्यू पे भी ज़्यादा खास आंकड़े नहीं है, पर प्लेयर ड्रॉप नहीं कर सकते यार। इसको पता है लाहौर की जो टीम है फ़खर जमान पे बहुत ज़्यादा डिपेंडेंट रहती है, तो फ़खर जमान भी थोड़ा टाइम लेके खेल रहे हैं अगर आपने इस सीजन में देखा हो तो, इसलिए इनका पावर प्ले का स्कोर इतना अच्छा नहीं है। फिर आते हैं यहाँ पे टी के सी, ट्राई कर सकते हो ग्रैंड लीग के अंदर। मैं इस मैच में रोहन पॉल को बैक करना चाहूंगा, अच्छे प्लेयर है। मीर हमजा ताहिर बैक को एक दो टीम में रोटेट कर सकते हो, बहुत बढ़िया खेलता है, वैसा ही है। कामरान गुलाम कामरान गुलाम और सैम अयूब ग्रैंड लीग पिक है दो, रोटेट करना बहुत अच्छे ऑप्शन है यार इस मैच के अंदर ग्रैंड लीग के लिए। मतलब हर प्लेयर ऐसा लगता है चल सकता है, क्योंकि हर प्लेयर में पोटेंशियल है। निशम महत्वपूर्ण, राजा महत्वपूर्ण है, वीसा भी एक अच्छे पिक हो सकते हैं, आ, अच्छे खिलाड़ी है। दर्शन शनाका को एक दो टीम में ग्रैंड लीग में रोटेट कर सकते हो जब आपको लगता है कि पेशावर ज़ाल्मी का टॉप ऑर्डर फ्लॉप हो सकता है। अफरीदी खान साहब इंपॉर्टेंट है, कादिर को थोड़ी मार पड़ी है और अच्छा डालता है बॉल सेकंड में ट्राई कर सकते हो। अरशद इकबाल यहाँ पे एक अच्छे पिक रह सकते हैं बॉल फर्स्ट के अंदर, हैरिस रऊफ बॉल फर्स्ट में, बॉल सेकंड में भी अच्छे स्टैट्स हैं। वहाब रियाज बॉल फर्स्ट में ट्राई करूंगा, बॉल सेकंड में ट्राई नहीं करूंगा। जमन खान बॉल सेकंड में आप ट्राई कर सकते हो, स्लिंगी एक्शन है, विकेट टू विकेट डालते हैं, देखते हैं क्या होता है। और कोई भी फर्दर अपडेट्स है टेलीग्राम पे दे दूंगा, तो देखते रहिए। Stats Guruji link of the Telegram channel नीचे दिया हुआ है, भाई साहब घंटी बटन दबाते जाएं, नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगा। और भाई मिशन वन मिलियन का पूरा करा देना। लव you, सी सुन। अपनी मेहनत मैं आपके सामने ला सकता हूँ, बस इतना मेरा काम है, वो आपके लिए मैं भेज दूंगा अपना।